बड़ी बेहन इस सब को सिर्फ सुनने से ही एक अलग सा प्यार आता है क्योंकि लखी होते हैं वो लोग जिनके पास पेहन होती है और उनसे भी ज़्यादा लखी वो लोग होते हैं जिनके पास बड़ी बेहन होती है क्योंकि इसके साथ होने से एक अलगी हिमत और होसला मिलता है जिसके साथ लड़ाई में भी प्यार आता है जो हमारी छोटी-छोटी जरूरतों का ख्याद रखती है जो गलतियों में भी हमको सपोर्ट करती है बड़ी बेहन वो होती है जो खुद चाहे हमें मार भी ले लेकिन दूसरों से हमारे लिए लड़ जाती है बड़ी बहन मा के बाद मा का किरिदार निबाती है जो खुद से जादा हमारे लिए दुआ करती है हमारे लिए फिकर करती है वो बहन नहीं और चाही है मेरी मा की जो दूर होके भी पास है मेरे, वो बहन नहीं परिस्ता है मेरे लिए बड़ी बहन घर की बेटी नहीं, बेटा होती है, जो अपनों के लिए सब से लड़ जाए जो घर के सारे फ़र हास्ते आस्ते निभाले दिया बड़ी बहन की डाट में भी फिकर नजर आती है क्योंकि मा के बाद वो मा का किरिदार निभाती है मा का हर फर जदा करती है इसलिए ही तो वो मा की परच्छाई कहलाती है बहुत नसीब वाले होते हैं वो लोग जिन्दी किस अब में बड़ी बहन होती है